राश्ट्रिये शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत के केंद्रिये शैक्षिक प्रोध्यूगी की संस्थान द्वारप्रस्चुत्ते NCERT द्वरा प्रकाशित पुस्तक मिलकर सोचें पर आधारित किशोर बच्चों के नैतिक विकास हेतु ध्वनी कारिक्रमों की शंखला इस शंखला में आज प्रस्तुत है कारिक्रम एक समवाद क्या तुमने गौर किया है कि सभी स्वतंत्रता चाहते हैं बच्ची स्कूल में स्वतंत्रता चाहते हैं मा घर में स्वतंत्रता चाहती है पिताजी दफ्तर में शिक्षक और प्रधानाचारे भी स्वतंत्रता चाहते हैं पक्षी स्वतंत्र रहना चाहते हैं और पेड़ों को भी बढ़ने के लिए स्वतंत्रता चाहिए पिंजुडे में बंद पशु कभी खुश नहीं होता राजनी तिग्य भी स्वतंत्रता चाहते है वैज्यानिक स्वतंत्रता की मांग करता है पशु, पक्षी, मनुश्य सभी स्वतंत्रता चाहते है अपना विकास करने के लिए उन मुक्तता चाहते हैं कोई भी बंधन में नहीं रहना चाहता क्या तुमने इस पर ध्यान दिया है? क्या हम इस विशेव पर और बातें कर सकते हैं? एक दिन शिक्षक ने कक्षा में इस प्रकार का वारतालाप प्रारंभ किया ये सुनकर विद्यार्थियों के चेहरे खेल उठे, क्योंकि गणित, भौतिकी, इतिहास या भूगोल सीखने की अबेक्षा ये कहीं अधिक दिल्चस्प विशय था इस तरह कक्षा में सजीव चर्चा प्रारंब हुई, जो कुछ इस प्रकार थी शिक्षक ने कहा जब तुम ये कहते हो, कि तुम्हें स्वतंत्रता चाहिए, तब तुम्हारा क्या अर्थ होता है? मेरे विचार से इसका अर्थ ये है, कि वो सब कुछ करना जो एक व्यक्ति करना चाहता है, न कि जो उसे करना पड़ता है यदि सोचो कि तुम्हें देर तक सोना अच्छा लगता है उसी समय उठना अच्छा लगता है जब तुम्हारा मन करे अपने मन के अनुसार तुम नहाना चाहते हो या नहीं चाहते तुम गंदे कपड़े पहन कर उस समय आराम से स्कूल आते हो जब प्रार्थना सभा समाप्थ हो चुकी हो तब क्या तुम स्वतंत्रता का अनुभव कर सको के? नहीं ये ठीक नहीं क्योंकि इस तरह मैं कई बातों से वंचित रह जाओंगा किन्तु जब हमें कभी कभी देर हो जाती है तब हमें उसकी सजा नहीं मिलनी चाहिए जब हमें सजा मिलती है तब हम स्वतंत्रता का अनुभव नहीं करते इसके बाद शिक्षक ने इस प्रश्न का एक दूसरा रूप लिया क्योंकि वो चाहते थे कि कक्षा उस समस्या को एक अन्य द्रिष्टी कोण से भी देखे शिक्षक ने कहा ठीक है चलो हम देखें कि एक शिक्षक के जीवन में स्वतंत्रता का क्या अर्थ होता है क्या एक शिक्षक अपनी मन मानी कर सकता है नहीं बिल्कुल नहीं उदारन के लिए वो ये नहीं कह सकता कि वो उसी समय कापियां जाचेगा जब उसका मन करे वो कक्षा में बिना तैयारी किये आकर पड़ा भी नहीं सकता वो प्रधानाचारे द्वारा सौपे गए उत्तरदायत्पु को अस्विकार नहीं कर सकता हाँ पर प्रधानाचारे पर क्या उत्तरदायत होता है क्या वो मनमानी कर सकते हैं नहीं प्रधानाचारे का अभिभावकों जनता और समूचे समाज के प्रती उत्तरदायत्पु होटा है साथी स्कूल के शिक्षकों तथा चात्रों के प्रती भी उसका दायत्पु होता है जब हम मिलकर कोई काम करते हैं तब हमारी स्वतंत्रता का अर्थ समुह के प्रती जिम्मेदारी होता है ये बात सरकार पर भी लागू होती है विधायकों की उन लोगों के प्रती जिम्मेदारी है जिन्होंने उन्हें चुना है तथा इसी प्रकार प्रधान मंत्री और मंत्री परिशत का विधायकों के प्रती उत्तरदायत हो है और उनके माध्यम से लोगों के प्रती भी उनका उत्तरदायत होता है क्या ताना शाही में कोई स्वतंतरता होती है? नहीं क्योंकि ताना शाही में केवल एक ही व्यक्ति नरणायक होता है और अन्य सभी उससे डरते हैं क्या तुमने नहीं सुना कि जहां भय होता है वहां स्वतंत्रता नहीं हो सकती पर जनतंत्र में भी कभी-कभी हमें भय की अनभूती होती है क्या तुम कोई उधारन दे सकते हो? व्यापारी कानून से डरता है, गरीब आदमी अमीर आदमी से डरता है और व्यवस्था हरताल से डरती है परन्तु जनतंत्र में लोग इसकी चर्चा कर सकते हैं इस विशे पर लिख सकते हैं क्यों है ना जबकि ताना शाही में ऐसा कोई नहीं कर सकता हाँ कि तो कभी कभी अख़बार गलत खबर चाप देते हैं और इसलिए लोगों को बहुत सतर्क होना चाहिए बेशक वास्तम में जनतंत्र में लोगों की स्वतंत्रता के लिए प्रैस ही एक मार्ग है किन्तु इसके बाद भी लोग डरे रहते हैं ऐसा करना बुद्धि मानी नहीं है क्या तुम्हें पहले ये नहीं जान लेना चाहिए कि तुम्हें क्यों डर लगता है और किस से डर लगता है इसके बाद क्या तुम्हें उस डर को समझ नहीं लेना चाहिए ताकि तुम अपने दिमाग से इन बातों को निकाल दो इस तरह उस दिन उनका वार्तालाप चलता रहा तुम भी इन प्रश्णों पर विचार कर सकते हो मनुश्य उच्सुकता तथा आश्यर से भरा हुआ होता है उसने प्रकृती के विशे में जाच कर सब कुछ जानने का प्रयत्न किया है उसने बड़े धैरे से पशुपक्षियों के जीवन के विशे में अध्ययन किया है उसने अंतरिक्ष की चानबीन की है और तारों, ग्रहों और इस रिष्टी के बारे में सब कुछ जानने का प्रयत्न किया है वो सागर की गहराईयों में उत्रा है और उसने सीपियों, मोतियों, वेल मचली, सील तथा सूरू मचली के बारे में बहुत चानकारी प्राप्त की है उसने सागर तल की दुनिया की सभी बातें जानने का प्रयत्न किया है उसने मनुष्य की कहानी और संस्कृतियों का अध्ययन किया है उसने चट्टाने, गुफाएं और जिवाश में ढूंट निकाले हैं उनकी कहानी समझी है उसने दवा और शल चिकित्सा के एक शेत्र में असाधारन खोज की है इस तरह उसके मन में बाहर की दुनिया को लेकर बहुत जिग्यासा है और इस विशय में बहुत ग्यान प्राप्ति किया है शिक्षक इस कक्षा में चात्रों से अपने अंदर की दुनिया खोजने के लिए कह रहे हैं वो चाहते हैं कि विद्यार्थी अपने दिल दिमाग में जहाग कर देखें, ताकि वो ये समझ सकें कि कौन सी वस्तु शिक्षा में सहायक है और कौन सी नहीं। शिक्ष्यक उनसे स्वतंत्रता के मार्ग में आने वाली रुकावटों के प्रती सजग रहने के लिए कह रहे हैं। अना उतना ही महत्वपूर्ण है जितना बाहरी दुनिया का ज्यान। क्या तुम इस विशय पर अपनी कक्षा में चर्चा करना चाहोगे। इस विशय पर जरा सूचो। एक समवाद अभियाप सुन्रहितिय कारिक्रम् चत्रुवेदी तथा निर्माण इवं प्रस्थुति वंदना अरिमर्धन। कि एक सुन्र्वेदी अधन। कि एक भ्ली के सुन्ë कि एकी सट्वेदी बिभया जर्चा जितने जितना च econ 5000 couर अशा